नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel BCS basic physics में। आज के इस वीडियो में कक्षा 12 का टॉपिक लेकर चलेंगे, विद्युत क्षेत्र, Electric field. दोस्तों, NCERT के पाठ्यक्रम के अकॉर्डिंग जो फर्स्ट चैप्टर है वैद्युत आवेश एवं क्षेत्र, उसमें विद्युत आवेश हमने पढ़ लिया था। विद्युत आवेश के बारे में संपूर्ण जानकारी ले ली थी, उसके संबंधित जो वीडियोज हैं वो हमने अपलोड कर दिए हैं। आज से हम इस चैप्टर का जो सेकंड पार्ट है विद्युत आवेश एवं क्षेत्र, तो उस क्षेत्र को प्रारंभ करने जा रहे हैं। और इस वीडियो में विद्युत क्षेत्र के जो आधारभूत जानकारी है वो आप प्राप्त कर लेंगे। जो बेसिक जानकारी है आज के इस वीडियो में प्राप्त हो जाएगी। देखिए, सर्वप्रथम हम बात करेंगे क्षेत्र क्या चीज होती है। क्षेत्र का मतलब भौतिकी में यह है कि कोई एक आकाश या कोई निकाय जिसके प्रत्येक बिंदु पर भौतिक राशि के अलग-अलग मान होते हैं, क्षेत्र कहलाता है। क्षेत्र जो पद है वो इसीलिए आता है कि उस, उस आकाश में भौतिक राशि के मान अलग-अलग बिंदुओं पर अलग-अलग होते हैं, तो उस आकाश को ही, उस स्पेस को ही क्षेत्र कहा जाता है। अब विद्युत क्षेत्र क्या होता है? देखिए दोस्तों, किसी आवेश के चारों ओर एक ऐसा क्षेत्र होगा जिसमें किसी अन्य आवेश को रखने पर वह आकर्षण या प्रतिकर्षण बल का अनुभव करता है। तो उस आवेश के चारों ओर के आकाश को, क्षेत्र को हम विद्युत क्षेत्र कहेंगे। एक बार इसकी डेफिनेशन सुन लीजिए। जैसे ये हमारे पास में कोई आवेशों का निकाय है, इस पर आवेश मौजूद हैं, तो इस आवेश के चारों ओर का ऐसा क्षेत्र होगा जिसमें यदि हमको दूसरा आवेश लेकर आए, तो जैसे इस आवेश को लेकर आएंगे तो इसके ऊपर प्रतिकर्षण बल लगेगा, दूर की ओर लगेगा। तो इस आवेश के चारों ओर का जो भाग है उसको हम कहते हैं विद्युत क्षेत्र। क्या कहा जाता है? विद्युत क्षेत्र कहा जाता है। तो विद्युत क्षेत्र की डेफिनेशन सुन लीजिए कि किसी आवेश के चारों ओर का वह क्षेत्र जिसमें किसी अन्य आवेश को लाने पर वह आकर्षण या प्रतिकर्षण बल का अनुभव करें, विद्युत क्षेत्र कहलाता है। जैसे ये आवेश है, इसके चारों ओर का ये क्षेत्र है, इसमें यदि आप धनात्मक आवेश लाएंगे तो वो प्रतिकर्षण बल का अनुभव करेगा। यदि यहां पर कोई ऋणावेश लेकर आ गए तो वो आकर्षण बल का अनुभव करेगा। तो आवेश के चारों ओर का वह क्षेत्र जिसमें किसी अन्य आवेश को लाने पर वह आकर्षण या प्रतिकर्षण बल का अनुभव यदि करता है तो उस क्षेत्र को हम विद्युत क्षेत्र कहेंगे। तो यह है विद्युत क्षेत्र की परिभाषा।
अब हम बात करेंगे विद्युत क्षेत्र की तीव्रता क्या है। विद्युत क्षेत्र की तीव्रता क्या है? तो विद्युत क्षेत्र की तीव्रता देखिए दोस्तों क्या है कि विद्युत क्षेत्र में यदि आप कोई आवेश रखते हैं तो प्रति एकांक धनावेश पर, प्रति एकांक धनावेश पर कार्यरत जो बल होता है उसी को ही हम विद्युत क्षेत्र की तीव्रता कहते हैं। एक बार फिर से सुन लीजिए कि जो विद्युत क्षेत्र क्रिएट हो रहा है उसका मान परिमाण विद्युत क्षेत्र की तीव्रता कहलाता है। और इसे हम मैथमेटिकल रूप में देखिए किस तरीके से परिभाषित कर सकते हैं कि विद्युत क्षेत्र में रखे प्रति एकांक धनावेश पर लगने वाला बल विद्युत क्षेत्र की तीव्रता कहलाता है। तो अभी मैं यहां पर इसको पुट कर देता हूं, इसकी डेफिनेशन, और साथ में विद्युत क्षेत्र की परिभाषा भी यहां पर पुट कर देते हैं। सबसे पहले हम देखेंगे विद्युत क्षेत्र की परिभाषा। देखिए दोस्तों, विद्युत क्षेत्र की परिभाषा क्या है कि किसी आवेश के, किसी आवेश के चारों ओर का वह क्षेत्र जिसमें, जिसमें किसी अन्य आवेश को, किसी अन्य आवेश को रखने पर, रखने पर आकर्षण या प्रतिकर्षण बल अनुभव करें। आकर्षण भी हो सकता है, प्रतिकर्षण बल भी हो सकता है। तो आकर्षण या प्रतिकर्षण बल अनुभव करें तो उस आकाश को, उस क्षेत्र को हम विद्युत क्षेत्र कहते हैं। तो उसे विद्युत क्षेत्र कहते हैं, विद्युत क्षेत्र कहते हैं, विद्युत क्षेत्र कहा जाता है। अब हम बात करेंगे यहां पर विद्युत क्षेत्र की तीव्रता। विद्युत क्षेत्र की तीव्रता, तो विद्युत क्षेत्र की जो तीव्रता है इसे ई से लिखा जाता है। देखिए electric field intensity E vector क्या है, इसके मैथमेटिकल रूप में जो डेफिनेशन है वो क्या है। जैसे ये हमारे पास में कोई आवेश है और इस आवेश के चारों ओर का जो क्षेत्र होता है उसको हमने विद्युत क्षेत्र कहा। यदि यहां पर कोई आप बिंदुवत आवेश रख दे Q0, बिंदुवत आवेश रख दिया आपने Q0, तो इसे बिंदुवत आवेश पर लगने वाला जो बल होता है उस बल को ही विद्युत क्षेत्र की तीव्रता कहा जाता है। एक बार डेफिनेशन समझ लेंगे क्या है कि किसी विद्युत क्षेत्र में रखे प्रति एकांक धनावेश पर लगने वाला बल विद्युत क्षेत्र की तीव्रता कहलाता है। तो विद्युत क्षेत्र में रखे, विद्युत क्षेत्र में रखे प्रति एकांक धनावेश पर, प्रति एकांक धनावेश पर, प्रति एकांक धनावेश पर लगने वाला बल, लगने वाला बल विद्युत क्षेत्र की तीव्रता कहलाता है। विद्युत क्षेत्र की तीव्रता कहलाता है। विद्युत क्षेत्र की तीव्रता कहलाता है। इसे ई से प्रदर्शित करते ही हैं, Electric field intensity इसे कहा जाता है। यदि हम ये कंसीडर कर लें कि यदि किसी विद्युत क्षेत्र में, किसी विद्युत क्षेत्र में Q0 आवेश रखने पर, आवेश रखने पर उस पर लगने वाला, उस पर लगने वाला बल, उस पर लगने वाला बल यदि F वेक्टर है, F वेक्टर है तो विद्युत क्षेत्र की तीव्रता क्या होगी? विद्युत क्षेत्र की तीव्रता को हम E वेक्टर बराबर F वेक्टर अपॉन Q0 से पुट कर देंगे। ये हमारे पास में विद्युत क्षेत्र की तीव्रता का फॉर्मूला आ चुका है, विद्युत क्षेत्र की तीव्रता का सूत्र आ चुका है दोस्तों। तो E वेक्टर बराबर आ चुका है F वेक्टर अपॉन Q0। अब यहां पर इसकी जो डेफिनेशन है ये परिशुद्ध परिभाषा नहीं है। देखिए इसमें जो आवेश Q0 हमने लिया है वो बहुत छोटा होना चाहिए, दूसरे आवेशों की स्थिति में कोई बदलाव नहीं करना चाहिए। ये देखिए जो प्रेक्षण आवेश हम Q0 लेकर चलते हैं वो इस प्रकार से होना चाहिए कि वो दूसरे आवेशों की स्थिति में बदलाव नहीं करें और स्वयं में कोई विद्युत क्षेत्र की तीव्रता उत्पन्न ना करें। तो इस Q0 को हम इतना छोटा लेकर चलेंगे ताकि ये दूसरा, दूसरे आवेशों की स्थिति में बदलाव नहीं कर सके। इसके साथ में इतना छोटा लेंगे कि ये दूसरे खुद भी विद्युत क्षेत्र उत्पन्न नहीं करे। जैसे अभी जो मैं समझा रहा था आप लोगों को कि ये जैसे कोई आवेश है कैपिटल Q, और इस कैपिटल Q से के चारों ओर ये जो क्षेत्र है इसको हमने कहा है विद्युत क्षेत्र, इसको हमने विद्युत क्षेत्र कहा है। इसमें हमने रखा है Q0 आवेश। ये जो Q0 आवेश है इसको हम प्रेक्षण आवेश कहते हैं, प्रेक्षण आवेश कहा जाता है। ये प्रेक्षण आवेश की जो डेफिनेशन है वो क्या है कि स्वयं कोई विद्युत क्षेत्र उत्पन्न ना करें और दूसरे आवेशों की स्थिति में बदलाव नहीं करे। तो ये तभी पॉसिबल है जब इस आवेश का मान बहुत छोटा हो, अति अल्प हो। तो ये जो डेफिनेशन है वो परिशुद्ध परिभाषा होगी। तो विद्युत क्षेत्र की जो परिशुद्ध परिभाषा है, परिशुद्ध रूप, परिशुद्ध रूप देखिए क्या हो जाएगा, E vector equal to limit Q zero tends to zero F vector upon Q zero. इसका मतलब समझें आप लोग क्या है कि जो Q zero है वो जीरो की ओर अग्रसर है, Q zero zero की ओर अग्रसर है, प्रेक्षण आवेश है वो बहुत छोटा है, Q zero tends to zero. इसका मतलब समझें आप लोग क्या है, इसका अर्थ यह है कि Q zero इतना छोटा है कि वो जीरो की ओर अग्रसर है, हालांकि जीरो के इक्वल नहीं है, बहुत छोटे को इंगित कर रहा है, ये अति अल्प आवेश को बता रहा है ये। तो Q zero tends to zero है, तब इसकी जो डेफिनेशन होती है वो एकदम सही डेफिनेशन होती है। बट हम इसी प्रकार से इसका फॉर्मूला लेकर चलेंगे, बार-बार यही फॉर्मूला हम यूज में लेने वाले हैं, इस फॉर्म में हम पुट नहीं करेंगे। इसको आप देख लीजिए, ई वेक्टर बराबर हो गया है F vector upon Q zero प्रति एकांक धनावेश पर। देखो ये बट्टे वाली राशि है इसलिए इसको हमने प्रति एकांक कर दिया, तो F है वो ही E के इक्वल हो जाएगा। तो प्रति एकांक धनावेश पर लगने वाला बल विद्युत क्षेत्र की तीव्रता कहलाता है। प्रति एकांक धनावेश पर लगने वाला बल विद्युत क्षेत्र की तीव्रता कहलाता है। ये इसका परिशुद्ध रूप है, जहां, जहां limit Q zero tends to zero का अर्थ है, का अर्थ है कि Q zero अति अल्प है। Q zero कैसा है? अति अल्प है, अर्थात, अर्थात Q zero स्वयं कोई विद्युत क्षेत्र उत्पन्न नहीं करता, स्वयं कोई विद्युत क्षेत्र उत्पन्न नहीं करता, उत्पन्न नहीं करता है। तथा साथ में और क्या हो सकता है, तथा जो Q zero है वो खुद मैग्नेटिक फील्ड क्रिएट नहीं करेगा तथा दूसरे आवेशों की स्थिति में कोई बदलाव नहीं करता, दूसरे आवेशों की स्थिति में, दूसरे आवेशों की स्थिति में कोई परिवर्तन नहीं करता, कोई परिवर्तन नहीं करता है। दूसरे आवेशों की स्थिति में कोई परिवर्तन नहीं करता है, कोई बदलाव नहीं करता है दोस्तों। तो ये है विद्युत क्षेत्र की तीव्रता की एग्जैक्ट डेफिनेशन, परिशुद्ध रूप। अब यहां पर हम बात कर लेंगे इस विद्युत क्षेत्र की तीव्रता के मात्रक, विमा और सदिश अदिश के बारे में। तो देखिए दोस्तों, यहां पर आप देखेंगे कि ये फॉर्मूला हम लेकर चलेंगे तो ये वाली जो राशि है आवेश, वो तो एक अदिश राशि होती है, तो ये एक सदिश राशि है, तो इधर ये भी एक सदिश राशि होगी। इस विद्युत क्षेत्र की जो डायरेक्शन है वो बल की दिशा में होती है, तो आवेश पर लगने वाले बल की दिशा में ही विद्युत क्षेत्र की दिशा होती है। या हम ये भी कह सकते हैं कि धनावेश से दूर की ओर और ऋणावेश के पास की ओर विद्युत क्षेत्र की दिशा होती है। देखिए कि विद्युत क्षेत्र, विद्युत क्षेत्र की तीव्रता, जिसको हमने ई से लिखा है, एक सदिश राशि होती है, एक सदिश राशि होती है, सदिश राशि होती है जिसकी दिशा, जिसकी दिशा धनावेश से दूर की ओर, धनावेश से दूर की ओर, धनावेश से दूर की ओर तथा ऋणावेश के पास की ओर होती है, ऋणावेश के पास की ओर होती है, ऋणावेश के पास की ओर होती है। तो दोस्तों ये है विद्युत क्षेत्र एक सदिश राशि है जिसकी दिशा, जैसे यहां पर आपके पास में कोई धनावेश है तो यहां पर विद्युत क्षेत्र की जो डायरेक्शन है वो इस आवेश से दूर की ओर होगी। यदि यहां पर ऋणावेश है तो इस बिंदु पर विद्युत क्षेत्र की दिशा इस ऋणावेश के पास की ओर होगी। तो डायरेक्शन समझ लीजिए, विद्युत क्षेत्र एक सदिश राशि है जिसकी दिशा धनावेश के कारण से आप यदि विद्युत क्षेत्र देख रहे हैं तो धनावेश से सदैव दूर की ओर दिखाना है और ऋणावेश के सदैव पास की ओर दिखाना है। इसको आप दिमाग में फिट बिठा लीजिए। अब हम इसके मात्रक और विमाओं की बात करते हैं। इसके मात्रक और विमाएं इसी फॉर्मूले से हम यहां पर फाइंड आउट कर लेंगे। तो देखिए दोस्तों, मैं अब यहां से इसको हटा रहा हूं। इस फॉर्मूले की सहायता से विद्युत क्षेत्र की तीव्रता का मात्रक और विमा यहां पर हम देख लेंगे।
देखिए क्या हो जाएगा, विद्युत क्षेत्र, विद्युत क्षेत्र की तीव्रता, विद्युत क्षेत्र की तीव्रता ई का मात्रक, ई का मात्रक वही होगा जो ई का मात्रक, अभी जो हमारे पास में फॉर्मूला आया है F अपॉन में Q0 का मात्रक, तो ई का मात्रक क्या हो जाएगा, देखिए यहां से इसका मात्रक निकल कर आ गया है न्यूटन और आवेश का मात्रक हो गया कुलाम। तो न्यूटन प्रति कुलाम इसका मात्रक होता है, न्यूटन प्रति कुलाम। इसे हम चाहें तो दूसरी फॉर्म में भी कन्वर्ट कर सकते हैं। देखिए दूसरी फॉर्म क्या है, देख लीजिए, इसे हम इस तरीके से कर सकते हैं, F इंटू एक्स बट्टे में Q0 into x. देखिए F इंटू एक्स इसको हम लिख सकते हैं कार्य, और कार्य बट्टे में जो आवेश होता है, कार्य बट्टे में आवेश ये होता है V, मतलब विभवांतर। तो यहां पर आप देखेंगे कि V का जो मात्रक होता है वोल्ट, अक्ष यहां पर दूरी है तो इसका मात्रक हो जाएगा मीटर। तो विद्युत क्षेत्र की तीव्रता के दो मात्रक हमने यहां पर पुट किए हैं, न्यूटन प्रति कुलाम या वोल्ट प्रति मीटर। न्यूटन प्रति कुलाम तो मात्रक इससे सीधा समझ में आ गया, ये वाला मात्रक समझ लीजिए। देखिए मैंने इसको अक्ष से ऊपर नीचे मल्टीप्लाई कर दिया, ऊपर जो बल गुणा विस्थापन है, बल इंटू अक्ष, ये जो है इसे हम W लिख सकते हैं, कार्य, कार्य बराबर होता है F इंटू अक्ष, और देखो विभव बराबर होता है W अपॉन में Q, तो W अपॉन में Q की जगह हमने V लिख दिया, V का मात्रक हो गया वोल्ट, अक्ष का मात्रक हो गया मीटर, तो इसका मात्रक आ गया है न्यूटन प्रति कुलाम या वोल्ट प्रति मीटर। अब हम यहां पर देखेंगे इसकी विमा, विद्युत क्षेत्र ई की विमा, ई की विमा, तो देखिए ई की विमा वही होगी, ई की विमा वही होगी जो कि F अपॉन में Q0 की विमा होगी, F अपॉन में Q0 की विमा के तुल्य होगी। देखिए F यहां पर बल है और बल की विमा होती है M1 L1 T minus two, और जो Q नॉट है इसकी विमा होती है A1 T1। तो देन यहां से फाइनली जो E की विमा है वो क्या निकल कर आ गई है, देखिए स्टूडेंट्स, हमारे पास में ए की जो विमा है वो आ गई है M one L one T minus three A minus one. यहां तक आप लोगों को आ गया होगा समझ में। अब यहां पर हम चर्चा करेंगे कि विद्युत क्षेत्र में रखे किसी आवेश पर लगने वाले बल, कि यदि हम विद्युत क्षेत्र में कोई आवेश रख दें तो उस पर बल किधर लगेगा। जो अभी हमने फॉर्मूले पुट किए हैं कि बल तो काम करता है, लेकिन उस बल की डायरेक्शन क्या होगी, उस डायरेक्शन को यहां पर आप समझ लेंगे। देखिए दोस्तों, मैं एक बार फिर से यहां पर समझा देता हूं कि ये हमारे पास में है कोई कैपिटल क्यू आवेश, और यहां पर यदि आपने प्रेक्षण आवेश रखा तो उस प्रेक्षण आवेश पर प्रतिकर्षण बल लगेगा दूर की ओर। बल की डायरेक्शन इधर होती है, बल की दिशा प्रतिकर्षण बल के कारण से धनावेश से दूर की ओर लगती है, यदि दोनों धनावेश होते हैं तो। अब यहां पर देखना, इस आवेश के कारण से उत्पन्न विद्युत क्षेत्र भी इसी दिशा में ही होता है। तो धनावेश पर लगने वाला बल और विद्युत क्षेत्र दोनों एक ही दिशा में होते हैं। एक बार देखो, इन चीजों को आप लोग समझ लेंगे। हम एक समान विद्युत क्षेत्र को समांतर रेखाओं द्वारा प्रदर्शित कर सकते हैं। ये हमने जो रेखाएं दिखाई है वो एक समान विद्युत क्षेत्र को बता रही है। ये जो रेखाएं हमने दिखाई है आप लोगों के सामने इनको रखा है, ये एक समान विद्युत क्षेत्र को बता रही है। अब यदि एक समान विद्युत क्षेत्र में हम धनावेश या ऋणावेश रखें तो उन पर लगने वाले बल की दिशा क्या होगी। देखिए, ये हमने विद्युत क्षेत्र दिखाया है, इस डायरेक्शन में विद्युत क्षेत्र है। यहां पर हमने रख दिया ये प्लस क्यू चार्ज, तो इस धनावेश पर लगने वाले बल की दिशा विद्युत क्षेत्र की दिशा में होगी, Q इंटू ई के बराबर। देखो E की जो परिभाषा है, E बराबर होता है F बट्टे में Q, Q zero है तो Q zero आ जाएगा, Q है तो सिर्फ Q आ जाएगा। और सदिश के रूप में लिखें तो इस तरीके से इसको लिख सकते हैं। तो बल की जो डायरेक्शन है, धनावेश पर लगने वाले बल की दिशा सदैव विद्युत क्षेत्र की दिशा में, इसको दिमाग में फिट बिठा लीजिए कि धनावेश पर लगने वाले बल की दिशा किधर होगी, जिधर विद्युत क्षेत्र होता है। धनावेश पर लगने वाले बल की दिशा विद्युत क्षेत्र की दिशा में होती है। यदि यहां पर यह ऋणावेश होता तो क्या होता, तो इस पर लगने वाले बल की दिशा सदैव विद्युत क्षेत्र की विपरीत दिशा में होगी। तो यहां पर देखिए विद्युत क्षेत्र इस डायरेक्शन में और बल उसकी विपरीत दिशा में, तो यहां पर वेक्टर के रूप में दिखाएंगे तो एक नेगेटिव साइन भी आप लोग देख रहे होंगे, ये एक नेगेटिव साइन दिख रहा होगा जो कि ये बता रहा है कि ऋणावेश पर लगने वाले बल की दिशा विद्युत क्षेत्र की विपरीत दिशा में होती है।
ऋणावेश पर लगने वाले बल की दिशा विद्युत क्षेत्र की विपरीत दिशा में होती है। दोस्तों अब यहां पर हम चर्चा करेंगे, बात करेंगे बिंदु आवेश के कारण से कितना विद्युत क्षेत्र उत्पन्न होता है। दोस्तों अब यहां पर हम बात करेंगे बिंदु आवेश के कारण से विद्युत क्षेत्र की तीव्रता। अब जो हमारा पार्ट है विद्युत क्षेत्र की तीव्रता में वो है बिंदु आवेश, बिंदु आवेश के कारण, के कारण विद्युत क्षेत्र की तीव्रता, विद्युत क्षेत्र की तीव्रता। बिंदु आवेश के कारण से जो Electric field intensity है उसकी वैल्यू कितनी होगी वो अब यहां पर देख लेते हैं। देखिए ये जैसे हमारे पास में कोई पॉइंट चार्ज है प्लस क्यू और इससे स्मॉल are दूरी पर ये कोई पॉइंट है P और इस पॉइंट P पर हमें विद्युत क्षेत्र की तीव्रता ज्ञात करनी है, electric field intensity find out करनी है। कैसे फाइंड आउट करेंगे? देखिए हमने आपको अभी थोड़ी देर पहले ही बताया कि धनावेश से दूर की ओर विद्युत क्षेत्र होता है, धनावेश से दूर की ओर विद्युत क्षेत्र होता है। तो इस प्लस क्यू चार्ज के कारण से बिंदु P पर जो विद्युत क्षेत्र की डायरेक्शन होगी वो होगी दूर की ओर। यदि ये ऋणावेश होता तो इसकी डायरेक्शन इधर होती, बट हमने यहां पर प्लस क्यू लिया है तो इसकी डायरेक्शन दूर की ओर होगी। ये क्लियर हो गया होगा। अब दोस्तों बिंदु P पर इस E का मान कितना है, इस E का मान याद करने के लिए इस बिंदु P पर हम एक प्रेक्षण आवेश लेकर चलेंगे, जिसको हम Q0 से पुट करते हैं। ये जो Q0 है यह है प्रेक्षण आवेश, प्रेक्षण आवेश जो स्वयं कोई विद्युत क्षेत्र उत्पन्न नहीं करता तथा दूसरे आवेशों की स्थिति में भी कोई बदलाव नहीं करता। तो यहां पर हमने ये प्रेक्षण आवेश ले लिया जो कि प्लस क्यू चार्ज से स्मॉल are दूरी पर है। तो पहले इन दोनों के मध्य लगने वाले बल को ज्ञात कर लेते हैं। तो इस Q0 पर लगने वाला बल कितना होगा, वो भी इसी दिशा में ही होगा, इसी दिशा में है, और उस बल का जो मान है वो हम पुट कर देते हैं F है। बल कितना लग रहा है, F लग रहा है। तो आवेश आवेश Q व Q0 के मध्य बल, आवेश Q व Q0 के मध्य बल कितना होगा। कूलाम के नियम से हम जानते हैं, कूलाम के नियम से देखिए दोस्तों, मैं आपको कूलाम का नियम याद दिलाता हूं। कूलाम का नियम यह कहता है कि Q1 Q2 upon R square, जो K है वो one upon four pi epsilon naught के तुल्य होता है। तो यहां से इन दोनों आवेशों के मध्य लगने वाला जो बल है F वेक्टर बराबर हम लिख सकते हैं one upon four pi epsilon naught Q, Q1 के स्थान पर Q, Q2 के स्थान पर Q0, तो Q into Q zero बट्टे में दोनों आवेशों के बीच की डिस्टेंस का वर्ग, तो दोनों आवेशों के बीच की डिस्टेंस स्मॉल r, तो स्मॉल r का वर्ग। ये आ गया एकांक सदिश जो कि इस बल की दिशा को व्यक्त करता है, आर केप की दिशा में ही ये बल काम करता है। तो दोस्तों यहां तक आप लोगों को समीकरण एक तक समझ में आ गया होगा। अब हम चलते हैं विद्युत क्षेत्र की परिभाषा की ओर। विद्युत क्षेत्र की परिभाषा, जो विद्युत क्षेत्र की तीव्रता है उसकी परिभाषा से विद्युत क्षेत्र की डेफिनेशन क्या कहती है दोस्तों, E वेक्टर इक्वल टू होता है F vector upon Q zero. इसे हम दे देंगे इक्वेशन नंबर दो। समीकरण, समीकरण एक को उठाकर दो में पुट कर देंगे, एक को समीकरण दो में रखने पर, समीकरण दो में रखने पर दो में रख देंगे तो क्या आ जाएगा, E vector equal to one upon में क्यू जीरो। एफ वेक्टर की वैल्यू कितनी है, one upon four pi epsilon naught Q into Q zero upon R square R cap. यहां से आप देखेंगे क्यू जीरो से क्यू जीरो कैंसिल हो गया, तो one upon four pi epsilon naught Q upon R square R cap. तो ये हमारे पास में Electric field intensity का फॉर्मूला आ चुका है दोस्तों। मैं यहां पर पुट कर देता हूं, E बराबर आ चुका है one upon four pi epsilon naught Q upon R square R cap. देखिए यदि यहां पर एरो का निशान लगाएंगे तो आर कैप अवश्य लगाना पड़ेगा, अन्यथा परिमाण के रूप में यदि आप लिखना चाहें तो E बराबर one upon four pi epsilon naught Q by R square भी इसे पुट कर सकते हैं दोस्तों। तो ये आ चुका है बिंदु आवेश के कारण से विद्युत क्षेत्र की तीव्रता का सूत्र व्यंजक। अब यहां से आप देखेंगे कि यदि हम वक्र खींचें एक तरफ हम ले लें ई Electric field intensity और दूसरी तरफ ले लें हम डिस्टेंस आर, तो हम ये जानते हैं इस फॉर्मूले से कि दोनों एक दूसरे के साथ में इस तरीके से संबंधित है कि जो विद्युत क्षेत्र की तीव्रता है किसी बिंदु आवेश के कारण से वो दूरी के वर्ग के व्युत्क्रमानुपाती होती है। जैसे जैसे दूरी बढ़ेगी विद्युत क्षेत्र की तीव्रता उसी क्रम में घटती चली जाएगी। तो इस तरीके से विद्युत क्षेत्र की तीव्रता का मान घटता चला जाता है, कम होता चला जाता है। यदि हम ग्राफ खींचें, एक तरफ हम ले लें Electric field intensity और दूसरी तरफ हम ले लें एक बट्टे में आर स्क्वायर, तो दोनों एक दूसरे के समानुपाती होती है। इस तरीके का ग्राफ प्राप्त होता है। तो देखिए दोस्तों, क्योंकि E और एक बटा आर स्क्वायर तो एक दूसरे के समानुपाती है, जबकि आर और E एक दूसरे के व्युत्क्रमानुपाती, इसलिए ये ग्राफ आया। तो दोनों ग्राफ आप लोगों को आ गए होंगे समझ में। बिंदु आवेश के कारण से जो विद्युत क्षेत्र की तीव्रता है वो अच्छे से आप लोग ध्यान में रखेंगे, इसे दिमाग में फिट बिठा लीजिए। अब हम चलते हैं आवेशों के निकाय के कारण से विद्युत क्षेत्र की तीव्रता कितनी होती है, उसका व्यंजक यहां पर हम देख लेते हैं, फाइंड आउट कर लेते हैं। दोस्तों अब यहां पर हम बहु आवेशों का एक निकाय लेकर चलेंगे और उस निकाय के कारण से किसी बिंदु पर विद्युत क्षेत्र की तीव्रता का व्यंजक फाइंड आउट करेंगे। इस Topic को समझ लीजिए क्या है कि हमारे पास में एक ऐसा तंत्र है, निकाय है, ऐसे एक निकाय है और उसमें n आवेश उपस्थित हैं, Q1, Q2, Q3, Qn, इस तरीके से n आवेश उपस्थित हैं। और यहां पर यह है कोई बिंदु P, ये जो बिंदु P है वो इस निकाय के अंदर ही स्थित है और इस बिंदु P पर हम विद्युत क्षेत्र की तीव्रता ज्ञात करना चाहते हैं। विद्युत क्षेत्र की तीव्रता ज्ञात करना चाहते हैं। इस बिंदु P की जो इन आवेश हैं इनसे जो दूरी है वो है R1, R2, R3, Rn। यदि इनके एकांक सदिश की बात करें तो इस दिशा में इनके एकांक सदिश R1 cap, R2 cap, R3 cap, dot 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 Rn cap हो जाएगा। पहले तो एक बार इस निकाय के बारे में समझ लीजिए कि n आवेशों का निकाय है जिसमें Q1, Q2, Q3 dot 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 Qn आवेश उपस्थित है, जिनके कारण से किसी बिंदु P पर विद्युत क्षेत्र की तीव्रता ज्ञात करनी है और इस बिंदु P से इनकी स्थिति सदिश R1, R2, R3 dot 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 Rn है। तो देखिए दोस्तों, पहले तो मैं ये जानकारी पुट कर देता हूं जो अभी मैंने बताई। माना आवेशों का एक निकाय है, आवेशों के निकाय में, आवेशों के निकाय में Q1 comma Q2 comma Q3 dot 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 Qn आवेश उपस्थित हैं, आवेश उपस्थित हैं जिनके कारण से, जिनके कारण से बिंदु P पर, बिंदु P पर विद्युत क्षेत्र की तीव्रता ज्ञात कर रही है, विद्युत क्षेत्र की तीव्रता ज्ञात करनी है, विद्युत क्षेत्र की तीव्रता ज्ञात करनी है। बिंदु P से इनके स्थिति सदिश, P से इनके स्थिति सदिश, स्थिति सदिश, स्थिति सदिश को हम R1 vector, R2 vector dot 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 Rn vector है, ये इनके स्थिति सदिश हैं। तो देखिए दोस्तों, इसमें हम क्या करने वाले हैं, पहले आवेश Q1 के कारण से बिंदु P पर विद्युत क्षेत्र की तीव्रता ज्ञात कर लेते हैं, फिर बिंदु P Q2 के कारण से, फिर Q3 के कारण से, फिर Qn के कारण से बिंदु P पर विद्युत क्षेत्र की तीव्रता ज्ञात कर लेंगे, फाइंड आउट कर लेंगे। फिर बिंदु P पर कुल जो विद्युत क्षेत्र की तीव्रता है वो ज्ञात कर लेंगे अध्यारोपण के सिद्धांत से। तो देखिए क्या है, सबसे पहले हम देखेंगे आवेश Q1 के कारण, आवेश Q1 के कारण बिंदु P पर, बिंदु P पर विद्युत क्षेत्र की तीव्रता, विद्युत क्षेत्र की तीव्रता, बिंदु P पर हम विद्युत क्षेत्र की तीव्रता देख रहे हैं, आवेश Q1 के कारण से देख रहे हैं। तो देखिए क्या है कि इस आवेश की वजह से इस बिंदु पर विद्युत क्षेत्र की तीव्रता, देखिए बिंदु आवेश के कारण से जो विद्युत क्षेत्र की तीव्रता का फॉर्मूला है अभी हमने देखा था, इस फॉर्म में आया था। यदि यहां पर एरो का निशान तो यहां आर के आ गया था। ये हमारे पास में बिंदु आवेश के कारण से विद्युत क्षेत्र की तीव्रता का व्यंजक है जो अभी हमने ज्ञात किया था। तो देखिए E1 का मान कितना होगा इस आवेश के कारण से यहां पर, तो one upon four pi epsilon naught Q के स्थान पर आ गया Q1, R के स्थान पर आ गया R1 और R cap के स्थान पर R1 cap आ जाएगा। तो क्या निकल कर आ रहा है, E1 की वैल्यू कितनी आ जाएगी, one upon four pi epsilon naught Q one बट्टे में R one square R one cap. इसे मैं देता हूं समीकरण एक, समीकरण एक हमने इसको दे दिया है। फिर देखिए आवेश Q2 के कारण से, आवेश Q2 के कारण बिंदु P पर विद्युत क्षेत्र की तीव्रता तो वो हो जाएगी E2 बराबर one upon four pi epsilon naught Q2 बट्टे में R2 square R2 के, ये आ गई समीकरण दो, इक्वेशन नंबर दो। इसी प्रकार से आप देखेंगे आवेश Q3 के कारण सिमिलर तरीके से दोस्तों क्या निकल कर आएगी बोलिए, E3 vector, E3 vector is equal to निकल कर आ गया है one upon four pi epsilon naught Q three बट्टे में आर थ्री का स्क्वायर आर थ्री के, और ये आ गई है समीकरण तीन। इसी प्रकार से चलेंगे तो एनवें आवेश के कारण से, इसी प्रकार Qn के कारण आवेश जो Qn है उसकी वजह से आवेश Qn के कारण बिंदु P पर, बिंदु P पर विद्युत क्षेत्र, तो E N vector बराबर one upon four pi epsilon naught Q N बट्टे में R N square R N cap, और इसे मैं देता हूं इक्वेशन नंबर चार, समीकरण चार हमारे पास में आ चुका है। यहां पर हम अप्लाई करेंगे विद्युत क्षेत्र के लिए अध्यारोपण का सिद्धांत। देखिए अध्यारोपण का सिद्धांत क्या है कि किसी बिंदु पर भौतिक राशि का कुल मान अलग अलग राशियों के कारण से उत्पन्न मानों के सदिश योग के बराबर होता है। तो अध्यारोपण का सिद्धांत से, अध्यारोपण के सिद्धांत से बिंदु P पर कुल विद्युत क्षेत्र की तीव्रता, इस बिंदु पर कुल विद्युत क्षेत्र की जो तीव्रता है इस आवेश की वजह से, इस आवेश की वजह से, इसकी वजह से, इसकी वजह से सभी आवेशों के कारण से उत्पन्न होगी, और कुल जो विद्युत क्षेत्र की तीव्रता है वो अलग अलग आवेशों के कारण से उत्पन्न विद्युत क्षेत्र की तीव्रताओं के सदिश योग के बराबर होती है। अलग अलग आवेशों के कारण से उत्पन्न विद्युत क्षेत्र की तीव्रताओं के सदिश योग के बराबर। तो कुल विद्युत क्षेत्र की तीव्रता को ई वेक्टर से, जो कि Q1 के कारण से उत्पन्न विद्युत क्षेत्र, Q2 के कारण से उत्पन्न विद्युत क्षेत्र, Q3 के कारण से उत्पन्न विद्युत क्षेत्र, और इसी प्रकार से Qn के कारण से उत्पन्न विद्युत क्षेत्र की तीव्रताओं के सदिश योग के बराबर होती है। अब देखिए समीकरण एक, दो, तीन, चार को समीकरण पांच में रखने पर, समीकरण पांच में रखने पर क्या निकल कर आएगा देख लीजिए।
E vector बराबर, ई वेक्टर बराबर one upon four pi epsilon naught, वहां से ई वन की वैल्यू देखिए क्यू वन बट्टे में R one square R one cap, फिर प्लस में समीकरण दो से ई टू का मान देखिए, ई टू का मान हमें पुट करना है जो कि है one upon four pi epsilon naught Q two बट्टे में R two square R two cap plus, अब यहां पर ई थ्री का मान पुट कर देते हैं, ये रहा one upon four pi epsilon naught Q three बट्टे में आर थ्री का square R three cap plus dot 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 Q N के कारण से उत्पन्न विद्युत क्षेत्र की तीव्रता ई एन का मान भी यहां पर पुट कर देते हैं जो कि one upon four pi epsilon naught Q N बट्टे में R N square R N cap, ये आ चुका है। दोस्तों अब इन सब में से जो राशि कॉमन आ रही है उसे हम कॉमन ले लेते हैं, फिर उसको हम समेशन की फॉर्म में पुट करेंगे। E vector equal to one upon four pi epsilon naught सभी पदों में से कॉमन निकल कर आ रहा है, क्यू वन बट्टे में R one square R one cap, दूसरे पद में से one upon four pi epsilon naught common आ गया, यहां से देखिए ये रह गया, तो क्यू टू बट्टे में R two square R two cap, इसी तरीके से तीसरे पद में से Q three R three square R three cap रह गया, और जो अंतिम पद है क्यू एन बट्टे में R N square R N cap हमारे पास में रह गया। इसे हम समेशन की फॉर्म में पुट कर देंगे। E vector equal to one upon four pi epsilon naught summation. देखिए समेशन का मतलब होता है उनको हम योग के रूप में पुट कर सकते हैं, जोड़ के रूप में पुट कर सकते हैं। तो ये जो योग के रूप में राशि है इसको हम इस फॉर्म में पुट करेंगे, I equal to one to N, I का मान है वो एक से लेकर एन तक पुट करना है, मतलब आई बराबर एक दो तीन चार डॉट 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 एन तक पुट करना है। यह है Q I upon R I का स्क्वायर आर आई कैप. इसको समझो आप लोग। इस समेशन का अर्थ यह है कि आप i बराबर सर्वप्रथम वन पुट करेंगे। I बराबर जब वन पुट करेंगे तो यहां पर आ गया Q1 बट्टे में R1 square R1 cap, ये पहला पद आ गया। फिर i बराबर दो पुट करेंगे, प्लस का साइन लगाते जाएंगे, समेशन का मतलब है योग, तो यहां पर प्लस का साइन लगाया, i बराबर दो पुट किया, दो पुट करेंगे तो Q2 बट्टे में R2 square R2 cap ये आ गया। फिर प्लस में i बराबर तीन पुट करेंगे तो Q3 बट्टे में R3 square R3 cap dot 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 I बराबर हम n तक पुट करेंगे तो ये पद आ जाएगा। तो इसको हम इस तरीके से लिख सकते हैं और ये हमारे पास में आ चुका है दोस्तों बहु आवेशों के कारण से, बहु आवेशों के कारण से विद्युत क्षेत्र की तीव्रता का व्यंजक, विद्युत क्षेत्र की तीव्रता का सूत्र फॉर्मूला। अब हम इस वीडियो के अंत में कि विद्युत क्षेत्र की तीव्रता का जो फिजिकल सिग्निफिकेंस है वो देखने वाले हैं, भौतिक सार्थकता इसकी क्या है वो यहां पर हम देखने वाले हैं दोस्तों। दोस्तों अब यहां पर हम देखते हैं विद्युत क्षेत्र की भौतिक सार्थकता, physical significance of electric field. क्या अर्थ होता है विद्युत क्षेत्र की तीव्रता का। देखिए दोस्तों, हम ये जानते हैं कि यदि हम दो आवेश लेकर चलें, दो आवेश लेकर चलें तो उन दोनों आवेशों के मध्य विद्युत बल काम करता है। एक आवेश के पास में जैसे ही दूसरा आवेश लेकर आएंगे तो उन दोनों आवेशों के मध्य बल काम करने लग जाता है। तो फिर बल को हम कूलाम नियम से परिभाषित कर देते हैं। विद्युत क्षेत्र की तीव्रता की कहां आवश्यकता पड़ गई, विद्युत क्षेत्र की जरूरत कहां पड़ गई, इसको हम यहां पर देखने वाले हैं। सबसे पहले मैं आपको बताता हूं इस क्षेत्र का मीनिंग क्या है। क्षेत्र का मतलब है आकाश। क्षेत्र का मतलब क्या है? आकाश। क्षेत्र एक प्रकार का आकाश है और भौतिकी में इस आकाश का मतलब है कि उस आकाश के सभी बिंदुओं पर, उस आकाश के सभी बिंदुओं पर भौतिक राशि, चाहे आप कोई सी भौतिक राशि लेकर चल रहे हैं, उनके भिन्न भिन्न बिंदुओं पर भिन्न भिन्न यदि मान होते हैं तो उस आकाश को हम क्षेत्र कहेंगे। भौतिकी में आकाश के यदि अलग अलग बिंदुओं पर अलग अलग मान होते हैं तो उस आकाश को हम क्षेत्र कह देंगे। यहां पर हम जानते हैं, हम यहां पर परिभाषित करते हैं, इस वीडियो में कर रहे हैं विद्युत क्षेत्र। विद्युत क्षेत्र क्या होता है कि आवेश के चारों ओर, जैसे ये आपके पास में कोई आवेश है, इस आवेश के चारों ओर का जो क्षेत्र होता है उसको हमने विद्युत क्षेत्र कहा। ये किसी आवेश के चारों ओर का क्षेत्र क्या कहलाता है? विद्युत क्षेत्र। अब देखिए दोस्तों, इसमें क्या है, विद्युत क्षेत्र की कहां जरूरत पड़ गई कि यहां पर हम जैसे ही आवेश रखते हैं, प्लस का चार्ज रखा तो ये एक प्रतिकर्षण बल का अनुभव करता है, प्रतिकर्षण बल इस पर कार्य करने लग जाता है, प्रतिकर्षण बल इस पर लगता है। तो देखिए डिस्टेंस यदि चेंज हो रही है इस आवेश से, जैसे ये बिंदु P है, बिंदु P यदि यहां पर था फिर यहां पर आ गया तो बल का मान भी बदलेगा। अलग अलग बिंदुओं पर बल भी अलग अलग होता है। आकाश में अलग अलग बिंदुओं पर बल की वैल्यू, विद्युत बल की वैल्यू भी अलग अलग होती है। तो विद्युत बल अलग अलग होता है, उस कारण से विद्युत क्षेत्र भी अलग अलग होता है। विद्युत क्षेत्र भी अलग अलग होता है, विद्युत का मान भी अलग अलग होता है, इसलिए इसको विद्युत क्षेत्र कहा गया है। हम ये जानते हैं कि किसी विद्युत क्षेत्र में यदि हम प्रेक्षण आवेश रख दें तो उसके ऊपर बल लगता है, उसके ऊपर बल लगता है। ये जो प्रेक्षण आवेश होता है वो दूसरे आवेशों की स्थिति में बदलाव नहीं करता, दूसरे आवेशों की स्थिति में बदलाव भी नहीं करेगा, साथ में खुद भी कोई विद्युत क्षेत्र उत्पन्न नहीं करता है। तो देखिए दोस्तों, किसी विद्युत क्षेत्र में रखे गए आवेश पर लगने वाले बल, जैसे यहां से इनके बीच की डिस्टेंस है, किसी बिंदुवत आवेश से उसका जो स्थिति सदिश आर वेक्टर है, तो जो विद्युत क्षेत्र की तीव्रता होगी वहां पर ई ऑफ आर वेक्टर ये बराबर हो जाएगा Q0 से गुणा करते ही एफ ऑफ आर वेक्टर के। देखो इसको मतलब समझ लीजिए कि किसी प्रेक्षण आवेश पर लगने वाला बल हम इस तरीके से परिभाषित करते हैं Q0 zero into ई से। तो यदि ये R पर डिपेंड करता है, विद्युत क्षेत्र का मान R पर डिपेंड, तो बल का मान भी R पर डिपेंड करेगा। ये विद्युत क्षेत्र की भौतिक सार्थकता को बताता है। इसका मतलब ये हो गया कि जो आवेश है वो बल लगाता है, आवेश बल लगाता है और एक क्षेत्र उत्पन्न करता है। उसकी वजह से एक ऐसी राशि होती है जिसका मान अलग-अलग बिंदुओं पर अलग-अलग होता है, जिसको हम विद्युत क्षेत्र कहते हैं। यदि ये आवेश गतिशील अवस्था में होता है, दो आवेशों के बीच की डिस्टेंस यदि बदलती है, दोनों आवेशों के बीच की यदि ये दूरी है वो यदि चेंज होती है, परिवर्तित होती है, तो जो विद्युत क्षेत्र की तीव्रता है वो बदल जाती है, बल बदल जाता है। देखो विद्युत क्षेत्र की तीव्रता तो इन ए, किसी एक, जैसे एक को हम स्थिर मान लें, एक को हम क्या मान लें, स्थिर मान लें, और इसको हम गतिशील मान लें, तो विद्युत क्षेत्र का जो मान है वो भी बदलता चला जाएगा। यदि आवेश बहुत तेजी से गति कर रहा है, लगभग प्रकाश के वेग से गति कर रहा है या त्वरित गति करता है, आवेश यदि कौन सी गति करता है, त्वरित गति, आवेश त्वरित गति करता है तो वो विद्युत चुंबकीय तरंगें उत्पन्न करेगा, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स उत्पन्न करेगा, विद्युत चुंबकीय तरंगें उत्पन्न करता है, विद्युत चुंबकीय तरंग उत्पन्न करता है। और ये जो विद्युत चुंबकीय तरंगे हैं वो दूसरे आवेश पर बल लगाती है, क्योंकि विद्युत चुंबकीय तरंगों में ऊर्जा होती है और वो ऊर्जा दूसरे आवेश पर बल के रूप में कार्य करती है। तो दोस्तों ये थी विद्युत क्षेत्र की भौतिक सार्थकता। इसका मतलब समझ लीजिए कि आवेश भी एक ऐसा क्षेत्र उत्पन्न कर देते हैं जिसका मान स्थिति पर डिपेंड करता है, दूरी पर निर्भर करता है, और उसको हमने विद्युत क्षेत्र कहा। और जो विद्युत क्षेत्र है उसका मान आवेश की स्थिति, गति, त्वरित गति पर निर्भर करता है। जो विद्युत क्षेत्र है वो किसी परीक्षण आवेश पर लगने वाले बल को इंगित करता है कि जैसे Q0 आवेश है तो विद्युत क्षेत्र के कारण से ही उसके ऊपर बल लगता है। F बराबर Q0 zero into E से इसको हम पुट कर सकते हैं। तो दोस्तों ये थी विद्युत क्षेत्र की भौतिक सार्थकता। इससे पहले हमने देख लिया है इस वीडियो में विद्युत क्षेत्र क्या है, विद्युत क्षेत्र की तीव्रता क्या है, इसके मात्रक और विमाएं, बिंदु आवेश के कारण से विद्युत क्षेत्र और बहु आवेशों के निकाय के कारण से विद्युत क्षेत्र की तीव्रता। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही, धन्यवाद दोस्तों।